देवठनी एकादसी जीसे असाड मा एकादसी आथे दूसर पक छके उला देवशैनी एकादसी बोल थें वो इसने हैं असाड के बाद चतुर मास माने चार मास तक देव मन सैन मर थें जेका नाम से ही देवठनी एकादसी हो थे कातिक मा कातिक के शुकल पक छके एकादसी के द शालीक्रामजी के सांत मन hypnot जाम करते उलि गंणी न लेकर लाकर मन्डब नाम या कह पी時 जो तुल्शी के विवाह जैसे तुल्शी जब दू पत्ता के रथे तब है उला सावन में निकाल के उला लगाना चाहिए और उखर बाद उला पूरा चार महिना तक जतका बड़े हो जाए वो पेड़ा वो ही पेड़ के ही साधी करना चाहिए आईसे नियम है ओकर और उखर पूजा करते हैं तुल्शी विवाह है अब पहली के जगे तुल्शी है पूजा खाली करें में कोई दोस निहीं है मगर हां उकर विवाह नी करना चाहिए विवाह करना है तो पहली जब सावन माँ छोटे से पवधा प्राप्त हो थे ना उकरे समय लेही ओला गंबला वगरह मं कुछु म भी लगा के रखके फिर उकर साथ बसालिक राम जी के उकर सादी करना चाहिए धुमधाम के साथ जसना बन जायापन अब एई यकादसी के दिन लेही फेरोकर तहां एपार मा जैसे आवला भी है आवला आवला नोमी के दिन आवला ला कातिक महिना मा कातिक के महिना मा आवला नहीं खाना चाहिए लेकिन अभी जो है उकर पूरा महिना भर पूजा हो थे आ थात्री देवि के रूप मा उकर पुजा करे जाते हैं एकरे नाम से जब देवमन जग्य है करके अग्धन मा मांग मा फिर साधी है अच्छा उस्सावाला कारिय है मांगली कारिय है फिर ओकर बाद तहां चालू हो जाते हैं देव उठनी एकादसी के बाद से यह सब कार्यक्रम फेर चालू हो थे पुना और चार महिना तक उकरे बरोह बर जीत रह थे